Hello everyone, myself Khan Yasmin from Global Teachers Academy. आज का जो टॉपिक है वो Twins, ठीक है। Twins का डेवलपमेंट कैसे होता है, ठीक है, और कितने टाइप के Twins होते हैं और उनमें किस तरीके की जेनेटिक सिमिलैरिटीज जो होती है वो किस हद तक पाई जाती है, वो आज हम के टॉपिक में कवर करेंगे। जब आप Twins की बात कर रहे हो, ठीक है, तो आप लोगों ने कुछ इस तरीके से देखा होगा कि दोनों भी बच्चे जो होते हैं वो एकदम से एक दूसरे की वो वो कॉपी होते हैं, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अपने आप को Twins बोलते हैं और हम उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे होते हैं क्योंकि उनकी शक्लें जो होती है वो मैच नहीं करती है। तो आज के टॉपिक में आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि एक्चुअल में होता क्या है। अगर हम Twins की बात कर रहे हैं तो एक्चुअल में दो तरीके के जो होते हैं वो Twins होते हैं। एक केस होता है मोनोजाइगोटिक Twins का, ठीक है ना। दूसरा जो होता है उसमें हम बात करेंगे डाइजाइगोटिक Twins के बारे में, ठीक है। इसी डाइजाइगोटिक Twins को ही हम जो है फ्रेटर्नल Twins भी कहते हैं, ठीक है। आप लोगों को अगर पता है कि फर्टिलाइजेशन की रिएक्शन जो होती है वो क्या होती है, ठीक है, जिसमें आपने देखा होगा मैंने आप लोगों को जब डेवलपमेंट का केस बताया था तो उस टाइम पे बोला था कि फीमेल्स के पास जो होते हैं वो गैमीट्स होते हैं ओवम, ठीक है, उसके गैमीट को ओवम कहा जाता है और उसके ओवम के पास 22 क्रोमोसोम ऑटोसोम वाले होते हैं और एक जो होता है सिंगल एक्स क्रोमोसोम होता है और जो ओवम होगा वो ऑलवेज हैप्लॉइड होगा, ठीक है, क्योंकि ये एग है, ठीक। जबकि हम स्पर्म की बात करें तो स्पर्म में आप लोगों को पता है कि जब स्पर्म जो at the time of ejaculation जब स्पर्म रिलीज होता है तो वहां पर 50% स्पर्म वो एक्स गैमीट को कैरी करते हैं और 50% स्पर्म जो होते हैं वो वाई गैमीट्स को कैरी करते हैं। यानी हर प्रेगनेंसी में 50% लड़की होने के चांसेस होते हैं और 50% जो होता है लड़के के होने के चांसेस होते हैं, ठीक है। यानी यहाँ पर ये वाला केस होता है। अगर फॉर एग्जाम्पल ये वाई वाला स्पर्म इस ओवम के साथ फ्यूज हो जाए तो यहाँ पर एक्स वाई यानी लड़के का डेवलपमेंट हो जाएगा, लेकिन वहीं पे अगर ये एक्स क्रोमोसोम के साथ एक्स क्रोमोसोम मिलता है तो यहाँ पर फीमेल का डेवलपमेंट होता है, ठीक है। और आपको पता है कि फीमेल्स के पास दो ओवरी होती है और हर ओवरी से एक ओवम रिलीज होता है, ठीक है। लेकिन पहला केस हम मोनोजाइगोटिक का देख रहे हैं, नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि मोनो का मतलब होता है सिंगल और यहाँ पर एक सिंगल जाइगोट का डेवलपमेंट हुआ। यानी अगर हम मान लें कि फॉर एग्जांपल ये स्पर्म है जिसने वाई गैमीट को कैरी किया हुआ है।
ठीक है। और ये जो ओवम है इसके पास एक्स है, यानी आफ्टर फर्टिलाइजेशन यहाँ पर आपके पास क्या है, 22 पेयर ऑफ ऑटोसोम और एक्स वाई, यानी ये जो बेबी है, यानी ये जो जाइगोट बना, जो आगे चल के जो बेबी बनेगा उसका जेंडर डिसाइड हो चुका है कि वो क्या होगा, मेल होगा, ठीक है, क्योंकि जाइगोट के पास एक्स वाई क्रोमोसोम आ चुका है। अब अगर यहाँ पर मैं बात करूं कि कुछ केसेस होते हैं, अगर आप मान लें कि 1 से 4 दिन, यानी after fertilisation 1 to 4 days के अंदर यहाँ पर स्प्लिटिंग हो जाए, ये जाइगोट जो होता है वो टूट जाए, क्योंकि ये अभी कमिटेड स्टेज में नहीं है, ठीक है, तो ऑब्वियसली ये जो ब्रोकन पार्ट है वो कंप्लीटली जो होते हैं वो क्या करेंगे, दो चाइल्ड बनाएंगे। यानी यहाँ पर आप अगर बात करेंगे तो दो कोरियन बनेगा, दो एमनियन बनेंगे और जो होते हैं दो चाइल्ड का प्रॉपरली नॉर्मल डेवलपमेंट का केस जो होता है आप देखोगे, ठीक। दूसरा केस अगर मैं बात करूं 5 टू 9 डेज में, तो 5 टू 9 डेज में यहाँ पर जो एमनियन की लेयर होती है वो कमिटेड हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो केस क्या होता है, सॉरी एमनियन नहीं, कोरियन की लेयर जो होती है कमिटेड हो जाती है, तो यहाँ पर एक सिंगल कोरियन होगा लेकिन 2 एमनियंस होंगे। यानी आप इस तरीके से जो होता है, ये सपोज कीजिए कि ये प्लासेंटा है, प्लासेंटा में आपका जो होता है ये आउटर मोस्ट कोरियोनिक लेयर है, इसमें इस तरीके से ये दो एमनियन जो होता है वो क्या होंगे, डेवलप होंगे, और इसमें जो होता है बेबी का डेवलपमेंट हो रहा है। लेकिन ये बेबी भी कैसे होंगे, नॉर्मल होंगे, ठीक है। लेकिन अगर आफ्टर 9 डेज, मोर देन मतलब जो होता है 9 डेज अगर हम जाए और देन जो होता है यहाँ पर जाइगोट की स्प्लिटिंग हुई, तो यहाँ पर जो बेबीज डेवलप होते हैं उसे कंजॉइंड बेबी या साइमीज बेबी कहा जाता है, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा कि जो दो बेबीज हैं कहीं उनके हेड जुड़े हुए, कहीं पूरी होल बॉडी जो होती है वो जुड़ी हुई होती है। वो मोनोजाइगोटिक कंडीशन में ही जब आप फर्टिलाइजेशन के 9 दिन के बाद वहां पर स्प्लिटिंग होती है तो सिनारियो क्या बनता है कि एक ही कोरियन रहता है, एक ही एमनियन होता है, और इन दोनों एमनियन में ये दो डिफरेंट चाइल्ड जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो एक साथ डेवलप हो रहे होते हैं। तो वहां पर सेल्स में अडहेसिव रिएक्शन परफॉर्म होती है और उनके कुछ पार्ट्स क्या हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं, या होल पार्ट जो होते हैं या होल बॉडी जो होती है वो अटैच्ड हो जाती है। तो उसे हम क्या कहते हैं, साइमीज कंडीशन कहते हैं, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कि देखिए यहाँ पर जब आप मोनोजाइगोटिक Twins के केस की बात कर रहे हो तो यहाँ पर आपको पता है कि ये जो क्रोमोसोम था वो वाई और एक्स था। तो इससे ये जो दोनों बेबी के पास जो सेट गए सेल के और या क्रोमोसोम के, वो एक्स वाई की गए, यानी यहाँ पर जेंडर जो होता है वो हमेशा मैच करेगा, यानी सिमिलर जेंडर के बेबीज जो होते हैं वो रिप्रोड्यूस होंगे, दोनों लड़का होंगे या तो दोनों लड़की होंगे, ठीक है। और ये जाहिर सी बात है कि जो जीन्स इस जाइगोट के पास थे, उसकी सेल के पास थे, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर जो दो, मतलब ये बा, बा, जब टूटा, ब्रेक डाउन इसका हुआ, तो इसके पास जो जीन्स होंगे वही जीन्स इसके पास होंगे, यानी जो मोनोजाइगोटिक Twins होते हैं, मोनोजाइगोटिक Twins के जीन्स में, क्रोमोसोम में हंड्रेड परसेंट सिमिलैरिटीज देखी जाती है, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट जो होते हैं एक दूसरे से सिमिलर होते हैं, बट अपने पेरेंट्स से फिफ्टी परसेंट सिमिलैरिटी को शो करते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि अगर ये मोनोजाइगोटिक Twins में से दो बच्चे हैं, इन दोनों को जो होता है डिफरेंट एनवायरमेंटल कंडीशन मिलती है, तो इनके बिहेवियर में चेंजेस देखे जा सकते हैं, ठीक है। जीन्स तो सेम है लेकिन बिहेवियर क्या हो गया, डिफरेंट एनवायरनमेंट के बेसिस पे इनका बिहेवियर जो होता है वो चेंज हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करेंगे डाइजाइगोटिक Twins की, ठीक है, तो देखिए डाइजाइगोटिक Twins में यहाँ पर दो ओवरी से ये दो ओवम है, ठीक है, ओवम है यानी इसके पास जाहिर सी बात है कि एक्स एक्स ही गैमीट होगा। अब जब फर्टिलाइजेशन की रिएक्शन हुई तो एक स्पर्म ने इस ओवम को फर्टिलाइज कर दिया और दूसरे स्पर्म ने इस दूसरे ओवम को जो होता है फर्टिलाइज कर दिया। मान लीजिए कि इसने ये जो मतलब, अ, क्रोमोसोम स्पर्म था इसके पास एक्स क्रोमोसोम था और ये जो स्पर्म था इसके पास वाई क्रोमोसोम था, ठीक है। तो जब इसका फर्टिलाइजेशन हुआ तो एक्स एक्स क्रोमोसोम बन के आया और यहाँ पर जो फर्टिलाइजेशन हुई तो एक्स वाई कंडीशन जो होती है वो डेवलप। या तो इसका ऐसे भी हो सकता था कि यहाँ पर जो होता है वो एक्स ही क्रोमोसोम होता, तो एक्स ही क्रोमोसोम होता तो एक्स एक्स डेवलपमेंट होता, या तो यहाँ पर होता है कि ये वाई क्रोमोसोम होता, ठीक है, तो इससे क्या हो जाता कि एक्स वाई कंडीशन जो होती वापस से डेवलप हो जाती, ठीक है। तो इसका मतलब क्या था कि जब हम डाइजाइगोटिक Twins में बोलते हैं तो जेंडर सेम भी हो सकता है और जेंडर डिफरेंट भी हो सकता है बेबीज का। दोनों लड़के भी हो सकते हैं, दोनों लड़की भी हो सकते हैं, या एक लड़का और एक लड़की भी हो सकते हैं।
दो डिफरेंट स्पर्म दो डिफरेंट ओवम को फर्टिलाइज कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पर जेनेटिक सिमिलैरिटी की अगर हम बात करें तो अगेन यहाँ पर सिमिलरिटी जैसे हमारे सिबलिंग्स होते हैं ना, हमारे भाई बहन, ठीक है, तो उनके जैसे, जैसे अगर मैं बात करूं मेरा जो भाई होगा उससे मेरी जो जेनेटिक सिमिलैरिटी होगी 50%, तो बिल्कुल सिमिलरली यहाँ पर भी जो जेनेटिक सिमिलैरिटी होगी इन दोनों बच्चों के बीच में वो 50% होगी, ठीक है। तो 50% जो होती है जेनेटिक सिमिलैरिटी है, तो यानी हमारा बिहेवियर जो होगा वो एक जैसा नहीं होगा, ठीक है। और जब हमारा बिहेवियर एक जैसा नहीं होगा, दोनों एक ही, देखिए आप लोग भाई बहनें होंगे, एक ही घर में पलते हैं, एक ही इन्वायरमेंट होता है, लेकिन बिहेवियर में जो होता है डिफरेंस होता है। कोई बहुत ज़्यादा गुस्से वाला होता है, कोई बहुत ज़्यादा ओबीडियंट होता है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है, ठीक। तो ये केसेस जो होता है आपको देखने मिलते हैं ये डाइजाइगोटिक Twins के केस में। तो आपको इम्पोर्टेंटली ये ध्यान रखना है कि मोनोजाइगोटिक Twins के केस जो है इसमें जेंडर की सिमिलैरिटी होगी, जीन्स में 100% एक दूसरे से सिमिलैरिटी बट पेरेंट्स से 50% सिमिलैरिटी होगी। ये डेज आपको ध्यान रखने हैं कि किस केस में जो होता है दो कोरियन, दो एमनियन और दो चाइल्ड जो होता है वो डेवलप हो रहे हैं, दो चाइल्ड तो सारे केस में, लेकिन यहाँ पर कोरियंस के नंबर में चेंजेस दिखाई दे रहे हैं। 5 टू 9 डेज में 1 chorion 2 amnion, nine, uh, more than 9 days की बात करें तो यहाँ पर जो होता है सिंगल कोरियन, सिंगल एमनियन और 2 चाइल्ड्स का जो होता है डेवलपमेंट हो रहा है, जिसको साइनीज बेबी कंडीशन जो होता है हम जानते हैं, ठीक है। डाइजाइगोटिक के केस में अगर हम बात करें तो दोनों बेबीज के बीच में 50% जेनेटिक सिमिलैरिटी आपको देखने मिलती है। होपफुली ये वीडियो आपको जो होता है अच्छे से समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो को फिर हम जो होता है जीन्स के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। Thank you.